जी हां स्टाप्स का अपकमिंग शो अनुपमा अपनी अलग तरे के स्टोरी लाइन को लेकर फिछले काफी टाइम से सुर्खियों में हैं इस शो का सभी को बेताबी से इंतजार था लेकिन अब खबर आ रही है कि इस शो को लांच नहीं किया जाएगा जी हां ये शो कल यानी सोला मार्स से औरनियर होना था लेकिन ये शो तैवक्त पर औरनियर नहीं हुआ ऐसे में फैंस के बीच इस बात कि चर्चाएं शुरू हो गई है कि क्या अनुपमा शो शुरू होने से पहले ही बंद हो गया है क्या शो के साथ शुरू होने से पहले ही कोई कॉंट्रूवर्सी तो नहीं हुई वैल अगर आपके मन में भी यही सवाल उठ रहे हैं तो हम आपको बताते हैं इसकी असली वज़े तो सुनगे, दरसल कोरोना वाइरस की वज़े से टली है अनुपमा की रिलीस डेट जी हाँ कोरोना वाइरस का कहर दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है इस वाइरस के प्रकोप को देखते हुए ही कई टीवी शोज, वेब सीरीज और फिल्मों की शुटिंग रोग दी गई है और इसी का असर अनुपमा शो की रिलीस डेट पर भी बढ़ा दरसल खबर है कि शो के मेकर्स चाहते हैं कि उनके इस नए शो की क्रू और कास्ट कोरोना वाइरस के प्रकोप से बची रहे और इसी वज़े से उन्होंने इस सीरील की लाँच डेट को आगे बढ़ाने का फैसला किया है Sportboy से खास बातशीत में, प्रोडूसर राजन शाही ने भी अपनी टीम की हेल्थ को प्रायोरिटी बढ़ाया राजन शाही कहते हैं आगे राजन शाही कहते हैं वेल अगर बात करें शो अनुपमा की तो ये शो बंगाली शो श्री मोई का हिंदी रमेक है इस सीरिल की जरीए रुपाली गांगुली पूरे साथ साल के बाद छोटे पर पर कमबा कर रही है ये शो एक ऐसी औरत अनुपमा की कहानी है जो अपने पती और बच्चों की खातिर अपने जीवन और महत्व कांशाओं का त्याग कर देती है इस शो को राजन शाही प्रिड्यूस कर रहे हैं लेकिन कोरोना वाइरस की वज़े से ही शो को कुछ टाइम बाद लॉंच किया जाएगा तो देखते हैं कि शो की नई रिलीज डेट क्या होगी